बच्चा रहता तो उनकी बातें विधानसभा में नहीं गूंजती। सारे विधायकों में, 81 विधायकों में हड़कंप है, यहाँ तक मुख्यमंत्री में भी हड़कंप है। कोई बच्चा से कोई विधायक या सांसद नहीं डरता है। सरायकेला खरसवां में बोला गया था कि जयराम महतो को एंट्री करने से, यहाँ पर आने से सरायकेला खरसवां गोलीकांड में यहाँ माहौल बिगड़ सकती है। तो उन्होंने चैलेंज को स्वीकार किया और स्वीकार करके वो गए, और एक साथ नहीं, उनके साथ अपने आप ऑटोमेटिकली विदाउट किसी फंड का अपने एक गाड़ी से गए थे। उसके पीछे हजारों गाड़ियां लाइन पे लगी थी, शायद आप भी देखे होंगे। किसी बच्चा के लिए शायद उतनी गाड़ियां नहीं आती। और अगर तुम्हारे में औकात है, तुम्हारे में दम है, तो पहले साबित करके दिखाओ कि हम लोग किसके प्रोजेक्टेड हैं। हम सबका डाटा जानते हैं, सबको बायोडाटा जानते हैं। और आप लोग उनकी सभाओं में भी जा चुके हैं। जब उनके सभाओं में जाने के बाद जनता आपको नहीं सुनना चाहिए, तब आप लोग उधर से कलट्टी ले लिए और यहाँ आदिवासी सेंटिमेंटल खोलने का प्रयास कर रहे हैं। हम जान रहे हैं कि कौन लोग हैं वो।
नमस्कार, SMP news में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ जयराम महतो के एक बहुत करीबी और दाहिना हाथ माने जाने वाले मोतीलाल महतो आज रांची पहुंचे हुए हैं। हम बात करेंगे, लगातार कई लोगों के द्वारा, कई नेताओं के द्वारा जयराम महतो पर भी कटाक्ष किया जा रहा है और कई सवाल उत्पन्न हो रहे हैं। कुछ लोगों ने तो जयराम महतो को बच्चा तक बता दिया, लेकिन जिस तरह से एक भीड़ उनके पीछे चलती है वह छुपने वाली चीज नहीं है। बहरहाल हमारे साथ मोतीलाल महतो, हम उन्हीं से जान लेते हैं क्या कहेंगे। अभी जिस तरह से बीच में आपने खबरों में देखा होगा कि क्या बातें हो रही है।
हाँ, आपके न्यूज़ के माध्यम से देखा था, कुछ लोगों ने जयराम दा को बच्चा बोला था, कुछ लोग बोले थे कि ये आंसू के द्वारा प्रोजेक्ट किया गया है। तो मैं सभी का उत्तर देना चाहता हूँ, अगर आप लोग को लगता है कि जयराम महतो बच्चा है, तो आज जयराम महतो 400 सभाएं कर चुके हैं और 400 सभाएं में लाखों लाखों की भीड़ उमड़ती है। किसी बच्चा के लिए आज तक उतना भीड़ नहीं उमड़ा है, पहला। दूसरा, अगर वो बच्चा होते तो आज विधानसभा में जितनी बातें गूंजती है, कोई कहता है कि फुटबॉल प्लेयर, तो फुटबॉल प्लेयर वही थे। एक फुटबॉल प्लेयर माइक पकड़ लेने से नेता नहीं बन जाता। डायरेक्ट आपके मुख्यमंत्री जी बोलते हैं, बच्चा रहता तो उनकी बातें विधानसभा में नहीं गूंजती। सारे विधायकों में, 81 विधायकों में हड़कंप है, यहाँ तक मुख्यमंत्री में भी हड़कंप है। कोई बच्चा से कोई विधायक या सांसद नहीं डरता है, और वो डर रहे हैं तो इसी से साबित होता है कि वो बच्चा नहीं है। और भी अगर उदाहरण देना चाहें तो आप देख लीजिएगा, सरायकेला खरसवां में बोला गया था कि जयराम महतो को एंट्री करने से, यहाँ पर आने से सरायकेला खरसवां गोलीकांड में यहाँ माहौल बिगड़ सकती है। तो उन्होंने चैलेंज को स्वीकार किया और स्वीकार करके वो गए, और एक साथ नहीं, उनके साथ अपने आप ऑटोमेटिकली विदाउट किसी फंड का अपने एक गाड़ी से गए थे। उसके पीछे हजारों गाड़ियां लाइन पे लगी थी, शायद आप भी देखे होंगे। किसी बच्चा के लिए शायद उतनी गाड़ियां नहीं आती, उसको सुरक्षा देने के लिए लाखों की भीड़ उसके साथ गई थी और वहाँ गए, वहाँ उनको माल्यार्पण करके आए, उनको जो शहीद थे उनको श्रद्धांजलि अर्पित करके आए, नमन करके आए। लेकिन किसी कोई कह दे कि वो बच्चा किसी बच्चे के लिए उतना भीड़ कभी उमड़ नहीं सकती। अगर वो बच्चा रहते तो उतना गाड़ियाँ, उतनी भीड़ उनके लिए नहीं आती। तो इन सारे बातों से साबित होता है कि बच्चा नहीं है किसी भी कीमत पर। और दूसरी बात, जो ये बातें कहते हैं कि आंसू द्वारा प्रोजेक्टेड है, तो जब हम
वो आपको रोकेंगे हम, लेकिन वो लोग इसलिए कहते हैं कि आखिर इतनी लाइन लंबी गाड़ियां कैसे आ जाती हैं, काफिला में काफी काफी बड़ी बड़ी गाड़ियां, इतना खर्च, इतना पैसे, आखिर ये कहां से आ रहे हैं?
मैं इसका उदाहरण देना चाहता हूँ, मेरे मोबाइल में है। जहाँ जहाँ सभाएं होती हैं वहाँ वहाँ लोग चावल, हम सोशल मीडिया में डालते भी रहते हैं, चावल, दाल, आटा, सारे लोग जहाँ इकट्ठा करते हैं, चंदा करते हैं, 10 रुपया 20 रुपया, और जो गाड़ियाँ आती हैं केवल उनके गाड़ी के लिए तेल का खर्च दिया जाता है, जहाँ से वो आते हैं जाते हैं उनके तेल का खर्च दिया जाता है। और सब अपने मन से, जैसे आपके पास कार है उनके पास कार है, तो सब अपने मन से उसके पीछे लगते चले जाते हैं, कोई फंडिंग नहीं है। 1 रुपया कोई अगर साबित करके देख दे तो हम उसका गुलाम रहेंगे कि उसने फंडिंग किया है। 1 रुपया कोई सबूत कर तौर पर दे दे कि उन्होंने तेल के अलावा और खाने पीने के अलावा, खाने पीने की व्यवस्था के अलावा कोई कह दे कि 1 रुपया भी फंडिंग किया होगा गाड़ियों के नाम पर या स्टेज के नाम पर, हाँ चंदा जरूर होता है, 10 रुपये 20 रुपये 100 रुपये चंदा जरूर होता है, तो हम लोग उसी दिन आंदोलन करना छोड़ देंगे। और अनर्गल बातें करना बंद कीजिए। अगर आपके आप में हैसियत है, औकात है, तो साबित करके दिखाई दीजिए कि उन्होंने जयराम महतो को फंडिंग किया। मैं मोतीलाल महतो साल भर से उनके साथ हूँ, और साथ ही नहीं, सुनता बैठना खाना पीना उनके साथ है, मैं अच्छी तरह से रग रग से कन कन से वाकिफ हूँ। हमें सिखाने की मत कोशिश कीजिए। और दूसरी बात, जो कहते हैं कि आंसू द्वारा प्रोजेक्ट किया गया है, तो मैं उनको बता देना चाहता हूं, जब हम लोग रामगढ़ में आंदोलन करते हैं तो आंसू वाले कहते हैं कि ये जेएमएम का बी टीम है, और जब हम लोग रांची में आंदोलन करते हैं तो बीजेपी वाले कहते हैं कि ये कांग्रेस का है, और जब हम लोग जहाँ जमताड़ा हो गया, चाहे जहाँ कांग्रेस के विधायक जीते हुए हैं, वहाँ से अगर हम लोग आंदोलन करते हैं तो कहता है कि बीजेपी प्रोजेक्टेड है। तो भैया तुम लोग पहले डिसाइड कर लो ना हम किसके प्रोजेक्टेड हैं, और अगर तुम्हारे में औकात है, तुम्हारे में दम है, तो पहले साबित करके दिखाओ कि हम लोग किसके प्रोजेक्टेड हैं। किसी तरह से प्रूफ अगर लेकर दिखा दोगे तो हम मान जाएंगे। हाँ, कुछ फोटो हो सकता है कि जयराम दा पहले किसी पार्टी से नहीं थे, तो सभी पार्टियों के साथ उसको जेएमएम के साथ भी फोटो मिल जाएगा, आंसू वालों के साथ भी फोटो मिल जाएगा, बीजेपी वालों के साथ भी फोटो मिल जाएगा, और कांग्रेस वालों के साथ भी फोटो मिल जाएगा। उस फोटो के आधार पर अगर साबित करना चाहते हैं तो ये गलत है। हाँ, अगर आप उसको दिखा दें कि इसने किसी पार्टी का सदस्यता लिया है या किसी पार्टी का कुछ किए हैं तो हम मान जाएंगे। हाँ, लेकिन चुनाव प्रचार में 2014-2019 के चुनाव में उन्होंने जेएमएम का प्रचार किया और बीजेपी का जो मोदी जी थे, क्योंकि उनका काम था, एक अच्छे वो वक्ता थे, वो वक्तव्य दे के लोगों को समझाने का प्रयास करते थे। अगर उस चीज़ को वायरल करके कहिएगा तो ये गलत है। अभी एक साल के दरमियान में आप हमको दिखा दीजिए एक भी सबूत जिन्होंने बीजेपी के साथ, कांग्रेस के साथ जिन्होंने फंडिंग किया या जो कहते हैं कि उसके द्वारा प्रोजेक्ट किया गया, तब हम मान जाएंगे और उसी दिन से आंदोलन करना छोड़ दें। जिन्होंने ये आरोप लगाया है, एक बात और, कि आंसू के द्वारा प्रोजेक्ट किया गया है और गाड़ियों को देखकर, और जो कह रहे हैं कि वो बच्चा है, उनके लिए कह देना है कि भुईहरी मुंडारी खुटकट्टी जमीन को रांची में बेचने वाले आप ही लोग हैं। हम सबका डाटा जानते हैं, सबको बायोडाटा जानते हैं, और आप लोग आप लोग उनकी सभाओं में भी जा चुके हैं। जब उनके सभाओं में जाने के बाद जनता आपको नहीं सुनना चाहिए, तब आप लोग उधर से कलट्टी ले लिए और यहाँ आदिवासी सेंटिमेंटल खोलने का प्रयास कर रहे हैं। हम जान रहे हैं कि कौन लोग हैं वो लोग।
लेकिन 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 वहीं पर आपको रुकेंगे दो शब्द के लिए। लेकिन आप ये बोल रहे हैं कि उनको नहीं सुनना चाहता है, लेकिन वही लोग का कहना है कि जयराम महतो केवल अपना चेहरा चमकाने के लिए हम लोग को तवज्जो नहीं देते हैं।
आपको तवज्जो दिया गया था, आप शायद उस तरह का वक्ता नहीं बन पाए, उस तरह के बात नहीं रख पाए जैसे तो वो स्पष्टता से रखते हैं, जैसे वो निडरता से रखते हैं। आपको पुलिस का भी लाठी का डर भी लगता है, डंडा का भी डर लगता है, और आप निडरता से बात रखना नहीं चाहते। वो पुलिस प्रशासन, नेता, मंत्री सबको चैलेंज करते हैं। आप कीजिए, आपको भी लोग सुनेंगे, लेकिन नहीं, आपको पुलिस से भी बचना है। उन्होंने घर से त्याग करके निकला, घर को बोल दिया है कि हम वापस हो सके अगला सभा में ना लौटे, तो उस तरह करके निकलिए, आपको भी जनता सुनना चाहेगी। सिंदरी में 11 थाना के पुलिस, सॉरी 11 थाना का पुलिस लगी हुई थी और वहां जाके स्पीच देके निकला। आपके में गट्स है, आप में हिम्मत है, जनता आपको सुनना चाहेगी। वो वहां जाके सभा में जाके भाषण दे के और निकल गया। और किसी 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 वहां इतनी भीड़ थी और इतना था कि पुलिस प्रशासन वहां खड़ी के खड़ी देखते रह गए और वहां से निकलना पड़ा। जबकि फॉल्स केस, झूठा केस बलियापुर और सिंदरी थाना में अभी भी उनका चल रहा है, उनका भी केस अभी भी चल रहा है हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, हाईकोर्ट में। फिर भी वो कभी रुके नहीं, कभी थके नहीं, कभी झुके नहीं और हर चैलेंज को स्वीकार किए।
तो क्या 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 2000
चाहे वो सिंदरी का घटना हो, चाहे वो सरायकेला का खरसवां हो, वो सरायकेला खरसवां भी चैलेंज करके गए कि हम जाएंगे, जिसको जो करना है कर लेगा, है ना, मरना तो सबको है, हम भी एक दिन मर जाएंगे। और हमारे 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 समाज से निर्मल महतो, शक्ति दा, सुनील दा ने शहादत दिया है तो एक हम भी दे देंगे।
आप
हमारे पिताजी खुद, उन्होंने कहा था कि हमारे पिताजी खुद शहीद हुए हैं इस झारखंड के माटी के लिए, झारखंड अलग करने के लिए, तो हम भी कुर्बानी दे देंगे। लेकिन वो सरायकेला खरसवां भी गए और सिंदरी भी चैलेंज करके गए और वहाँ से आए। अगर
लेकिन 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 आप जयराम महतो के काफी करीबी हैं, ये सबको जानता है। तो क्या आपसे एक राज की बात, हालांकि कई हमारे दर्शक ऐसे हैं जो लगातार ये कह रहे हैं कि 2024 का चेहरा जयराम महतो होंगे। हालांकि बीच में हमने देखा था सूर्य सिंह बेसरा ने कहा कि अब झारखंड में और पहले जय श्री राम था, अब जय जय राम है। क्या ये सही है कि जयराम तूफान है?
देखिए, सूर्य सिंह बेसरा दास जो है वो बहुत बुद्धिजीवी, इंटेलेक्चुअल और राजनेता, लीडर भी रह चुके हैं, विधायक भी रह चुके हैं। उनकी बातें अच्छी हैं सुनने में, लेकिन हम लोग का अभी हम लोग को राजनीति से कोई वास्ता नहीं है। आप देखिए, राजनीति से कोई वास्ता नहीं है। हम लोग आपको उदाहरण देना चाहेंगे। इसका चुनाव हुआ, अभी उपचुनाव हुआ था इसका, यहाँ पे क्या नाम है वो विधानसभा का, मांडर, हाँ, तो हम लोग को वहाँ उतरने बोला गया था।
हाँ चलिए, अभी रामगढ़ भी होने वाला है।
हाँ, रामगढ़ भी होने वाला है, हम लोग को प्रेशर दिया रहा है। राजनीति कर रहा तो हम लोग कोई भी कैंडिडेट उतार सकते हैं, कहीं से भी उतार सकते हैं, लेकिन नहीं, हम लोग को जनता को जगाना है, जनता को पूरी तरह से जागृत कर देना है, झारखंडी भावना झारखंडी जनमानस में भर देना है। जिस दिन जनता चाहेगी, जिस दिन जनता पूरी तरह से जाग जाएगी, अपने उलगुलान करेगी, अपने बदलाव करेगी, अपने परिवर्तन करेगी।
लेकिन काफी लोग बोल रहे हैं कि 2024 के चेहरा हो सकते हैं।
हम लोग परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं है, जनता खुद परिवर्तन करेगी। हम लोग को काम केवल जागरूक करना है। आज हम लोग पहले बोकारो धनबाद में सिमट थे, फिर हम लोग गिरिडीह गए, फिर गिरिडीह से हम लोग हजारीबाग गए, हजारीबाग से हम लोग रामगढ़ गए, रामगढ़ से हम लोग रांची गए, रामगढ़ से रांची से हम लोग लोहरदगा गए, गुमला गए, सरायकेला गए, खरसवां गए। आज 16 जिला में फैल गए। अभी 16 जिला में और हम लोग का 8 जिला भी बाकी है, उन जिलों में जाना बाकी है। और अभी बहुत सारे प्रखंड है जहां बाकी है, उन प्रखंडों में पूरा करना है। 264 प्रखंड में अभी लोग मात्र 100 प्रखंड ही लगभग हो पाए हैं।
2024 तक चुनाव में आप लोग आ रहे हैं कि नहीं,
नहीं, अभी हम लोग कुछ नहीं कह सकते, वो जनता कहेगी, जनता तय करेगी, हम लोग जनता तय करेगा, हम लोग कुछ नहीं है।
जनता तय करेगी। लेकिन महतो जी, एक और सवाल है कि आप देख रहे होंगे कुर्मी और इस पर क्या क्या अब लड़ाई चल रहा है कि कुर्मी आदिवासी कैसे हो सकते हैं, क्या कहेंगे?
इस पर हम कोई टीका टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे। ये टीका टिप्पणी हमारे समाज से अगर है वैसा, तो हमारे समाज के बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग हैं, बुद्धिजीवी लीडर हैं जो इस आंदोलन को वो लोग नेतृत्व कर सकते हैं। अगर ऐसा है, साइंटिफिक रीज़न है और अगर ट्राइबल्स हैं तो होंगे। मांग करने के लोकतंत्र है, मांग करना सबका अधिकार है, तो होंगे। लेकिन हमारे इस पर हम उतना रिसर्च भी नहीं किए हैं और ना इतना हम अध्ययन किए हैं हमारे। हाँ, लेकिन हमारे बुद्धिजीवी बहुत ऐसे ऐसे लोग हैं कुर्मी समाज के जो रिसर्च कर रहे हैं, इस पर रिसर्च किए हुए हैं और जानकार भी हैं, वो लोग इस आंदोलन को लीड कर रहे हैं। हम लोग को अभी उससे लेना देना नहीं है, वास्ता नहीं है।
कोई लेना देना नहीं है, लेकिन
हम लोग केवल केवल झारखंडी मानस और झारखंडी जो मुद्दे हैं, जैसे हाँ, झारखंडी हित के बाद जैसे 1932 का खतियान हो गया, खतियान आधारित स्थानीय नीति हो गया, नियोजन नीति।
झारखंडी हित की बात आप लोग लगातार कर रहे हैं। 1932 से खतियान का बात किए तो यहाँ अभी भाजपा के, हालांकि यदि बात करें गृह मंत्री देश के आए थे, अभी बोले थे कि 1932 की बात कर रहे हैं तो 1964 वाला क्या, 64 वाला क्या ऐसे ही हवा में चला गया, उसको नौकरी नहीं मिलेगी? 1932 को ऐसा ही लगता है लटक गया आपको, सेंट्रल मिनिस्टर ने कह दिया।
देखिए, जरूरी नहीं कि अमित शाह है, सेंट्रल मिनिस्टर है, गृह मंत्री हैं, तो जरूरी नहीं कि सब चीज़ का जानकार ही हो। इतना बड़ा देश है, इतना बड़ा राज्य है, वो हर चीज़ का जानकार नहीं हो सकते। उनको पता नहीं था, जो IAS उसको स्पीच लिख के दिया था, उस गधा को भी नहीं पता था कि क्या होना चाहिए। यहाँ सरकार ने क्या किया है कि 1932 के सर्वे के पहले जितना भी सर्वे हुआ है उसको लागू किया जाएगा। उसके बाद लास्ट में आपको याद होगा कि 1964 का भी सर्वे को शामिल किया गया है और 1964 का सर्वे में चाईबासा में सर्वे हुआ है, 1932 में भी हुआ है, 1964 को भी शामिल किया गया है। तो जब 1964 को शामिल किया गया तो कैसे नहीं नौकरी मिलेगा? सोचने वाला विषय है।
शामिल तो कर दिया गया है चार,
सूर्य सिंह बेसरा भी तो इस पर बोल चुके हैं कि 1964 वाला कहाँ जाएगा, उन्होंने विधानसभा में बाइट दिया था, पुराना विधानसभा।
नहीं ठीक है, उस समय केवल 1932, उस समय जब सूर्य सिंह बेसरा जब दिए थे तो उस समय केवल 1932 के पहले जितना सर्वे था उतना मान्य था, फिर 1964 को भी जोड़ा गया, आपको शायद पता होगा। 1964 को जब विधानसभा से पास करना था तो 1964 को जोड़कर ही पास किया गया है, तो सभी को नौकरी मिलेगी। और वहाँ कुछ छिटपुट इलाका है जहां 1932 में सर्वे नहीं हुआ है, नहीं तो कोल्हान के भी लगभग लगभग इलाकों में 1932 में सर्वे हुआ है। उसका पूरा पूरी मेरे पास आंकड़ा है और उसके रस्मी खतियान का एक लिखा हुआ बुक है जिसमें उनमें भी पूरा पूरी तरह से उल्लेख है कि वहाँ सर्वे हुआ है। और वहाँ के हमारे स्थानीय जो लोग हैं, हमारे जो वहाँ पर मित्रगण हैं, उसके बाद हमारे कमेटी के जो सदस्य हैं, उन्होंने भी हमको अपना अपना खतियान दिखाया जो 1932 के सर्वे के आधार पर वहाँ पर उनका खतियान इशू है। तो कैसे कह सकते हैं?
तो क्या झारखंडियों, जो भी झारखंड के युवा हैं जो लगातार हमारे खबरों के माध्यम से ये कमेंट कर रहे हैं कि अगला मुख्यमंत्री, अगला सीएम महतो जी को, महतो को लोग बता रहे हैं, जयराम महतो को,
देखिए, हम फिर क्या बोले, हम एक ही बात बोले, झारखंड जनता जागेगी, अपने उलगुलान करेगी।
झारखंड की जनता तय करे।
उलगुलान करके किसको बदलाव करना चाहती है, किसको लाना चाहती है, वो खुद तय करेगी। जब होगा उलगुलान तभी लागू होगा खतियान, हम लोग नारा दिए थे, जब होगा उलगुलान तभी लागू होगा खतियान। उलगुलान हुआ, खतियान लागू होने के कगार पर है। बस ये उलगुलान आगे होगा, जब जागेगी झारखंड की जनता तभी होगा परिवर्तन।
उलगुलान को लेकर यदि आप बात कर रहे हैं तो धनबाद में विस्थापितों को लेकर के, तो वहीं माइंस में जो नीचे जहरीली कुछ है गैसें, बात आप तक कैमरा काफी लोग ये बातें कर रहे हैं जो सुनने में आ रही है। हालांकि हम लोग तो वहाँ गए नहीं हैं, कई लोग बीमारी से ग्रसित हैं, तो लोगों का कहना है कि जयराम कभी उस पर बात नहीं करते हैं।
कैसे नहीं, हम लोग के 21वीं सदी में 21 नीतियों पर ही तो बात कर रहे हैं कि खतियान आधारित स्थानीय नीति बनना चाहिए, नियोजन नीति बनना चाहिए, विस्थापन नीति बनना चाहिए, उद्योग नीति बनना चाहिए, खनन नीति बनना चाहिए। ये तो हम लोग बात ही कर रहे हैं। और खनन नीति और उद्योग नीति और विस्थापन नीति है तो झारखंड की मेन समस्या है, मेन मुद्दा है खतियान के बाद। यही तो है जो झारखंडी जनमानस को सबसे ज़्यादा विस्थापित किया है, सबसे ज़्यादा दर्द दिया है। आज हमारा 15 लाख एकड़ जमीन विस्थापन में लिया गया है, कंपनियों के द्वारा लिया गया है। 7 लाख लोगों को उजाड़ा गया है, 7 लाख लोगों को, याद रखिए, जिसमें से लगभग 1 लाख के आसपास के लोगों को ही रोजगार दे पाया, नहीं तो नहीं दिया है। CCL, BCCL, Tata, Medanta के द्वारा उजाड़ा गया है, आज तक उनको मुआवजा नहीं मिला है, पुनर्स्थापित नहीं किया गया। मेरा खुद का, मेरा मामा जो है, मेरी माँ का जो मामा है, उनको जब तेनुघाट डैम बन रहा था तो उनका पूरे गोतिया को उजाड़ के और केदला में जाके बसाया गया है। केदला में आज वो लोग झोपड़पट्टी में रहते हैं, जहाँ उनका, जहाँ तेनुघाट डैम है, जहाँ उनकी खेत हुआ करता था, बाड़ी हुआ करता था, घर हुआ करता था, वो सारा चीज़ वहाँ पर डूब गया। लेकिन उनको मुआवजे में क्या मिला? आज तक पुनर्वास के नाम पर एक झोपड़ी मिला है।
पुनर्वास के नाम पर झोपड़ी, मुआवजा के नाम पर केवल एक नौकरी एक परिवार को मिला, एक परिवार के उसका जो थे मर गए, पूरा वो लोग परिवार उजड़ गया। और अगर वही जमीन वही जायदाद अगर रहता तो वो लोग 7 पीढ़ी 10 पीढ़ी 15 पीढ़ी कितना पीढ़ी तक वो लोग खेती करके खाता, अगर विस्थापित नहीं होते तो। जमीन उजड़ने के बाद पूरा संसार उजड़ जाता आदमी। जमीन जो है वो प्राकृतिक संसाधन है जो आदमी को जन्म के साथ ही मिलता है, या तो फिर कुछ जुटाता है। जमीन बहुत बड़ा चीज़ है और ये कंपनियां उस चीज़ को नहीं समझती। वो एक बार नौकरी दे देती है और उसको समझती है कि हम अपना कर्तव्य निभा दिए, और वो जिसमें 10 गुना 20 गुना नहीं 100-100 गुना पर मुनाफा कमा लेती है उस ज़मीन से। लेकिन उसका परिवार जो उजड़ के चल जाता है वो कहाँ चल जाता है? कभी जानने का प्रयास किया कंपनियों ने? नहीं।
तो लगातार आपको आंदोलन जारी रहेगा और झारखंडियों को जगाने, जनमानस को जगाने की प्रयास जारी है।
एकदम जारी रहेगा,
जनता जब चाहेगी तब वो चेहरा बन सकते हैं।
एकदम एकदम। जनता चाहेगी तब और नहीं चाहेगी तो कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग पढ़ने वाले छात्र हैं, वो PhD कर रहे हैं, हम भी PG PhD की ओर बढ़ रहे हैं। हम लोग अपना पढ़ाई में लागेंगे और हम लोग भी SP DSP CO DO जो भी बनना है वो बन जाएंगे।
चलिए, तो ये थे मोतीलाल महतो जी और मोतीलाल महतो थे और अपनी बातों से जाने जाते हैं और जो बातों को उन्होंने रखा है, इसलिए हमने कहा कि जो भी सभाएं होती है या जो भी राय मशवरा होता है, इनके बिना वो अधूरा होता है। मिलते हैं अगले खबर के साथ। तो आज की खबर में बस इतना ही। बने रहे SMP news के साथ। अपना ख्याल रखें, क्योंकि आपसे हम, आप है हमारी ताकत। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक जरूर करें। तो वहीं विस्तृत खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।